देखे ये वर्नियर केलिपर्स है और इस वर्नियर केलिपर्स की सहायता से हम किसी वस्तु की लंबाई भी नाप सकते हैं जैसे मान लीजिए हमें इसकी बैटरी की लंबाई अगर मान लीजिए मिजर करना है तो हम इसके बीच में ऐसे इसको रखके इसके जबडों के बीच मे इसे लगा देंगे तो यह हमें इसकी लंबाई को दे देगा इसका सबसे बड़ा फाइदा यह है कि यह हमें दश्मलों के दो इस्थान तक लंबाई व्यास आदी की गढ़ना करवाता है अगर मान लीजी इससे हमें बाहिय व्यास निकालना है तो हम बाहिय व्यास को तो ऐसे निकाल सकते हैं पर अगर किसी का हमें आंतरिक व्यास ग्याद करना है तो हम इसके जबडों के भीच में ऐसे भी इसको गरत के इसका आंतरिक व्यास निकाल सकते हैं ये इस तरह सी ऐसे रीडिंग हमें इसी इस्थान पर मिलेगी लेकिन ऐसे हम उसका अंत्रिक व्यास भी ग्याद कर सकते हैं अगर हम चाहते हैं कि हमें किसी वस्तू की गहराई नापना है तो हम ऐसे यहां से ऐसे इसको दूर करते जाएंगे और इसकी गहराई को भी नापनेगे और reading हमें इसी स्थान पर यहां प्राप्त होगी तो यह वर्नियर केलिपर्स हैं वर्नियर केलिपर्स की सहायता से हम बाहरी व्यास, आंत्रिक व्यास, गहराई, लंबाई, आदी की गढ़ना कर सकते हैं दश्मलों के दो स्थान तक हमारी स्थान में हमें दश्मलों के एक स्थान तक की गढ़ना देती है और वर्नियर केलिपर्स हमें दश्मलों के दो स्थान तक की गढ़ना देता है देखिए हम वर्नियर केलिपर्स द्वारा अगर किसी वस्तू की माप हम लेना चाह रहे हैं उसका व्यास, उसकी गेहराई, उसकी लंबाई नापना चा रहा है तो देखें एक reading पर मैं इसको set किये हूँ देखना आप इसको ध्यान से देखेगा तो यह हमारी उपर वाली जो scale है यह है मुख्य scale तो मुख्य scale में अगर आप ध्यान से देखें तो एक और दो के बीच में देखें कितने खाने है एक और दो के बीच में एक दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस तो एक और दो के बीच में दस खाने है मतलब मुख्य scale के एक भाग का माने 0.1 cm अब वर्नियर पर भागों की संख्या हम देखेंगे तो इसको हम 0 मानेगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस वर्नियर पर भागों की संख्या है 10 तो मुख्य scale के एक भाग का माने 0.1 cm और वर्नियर पर भागों की संख्या है 10 अब मैं आपको quick test लेना बताता हूँ कि किस जग से vernier से quick test लेंगे देखे आप अब सबसे पहले हम मुख्य scale का part पढ़ेंगे तो मुख्य scale का part पढ़ेंगे हम vernier के 0 के सामने से तो देखें मुख्य scale का part देखें 1.1, 1.2 और 1.3 लेकिन ये 1.2 और 1.3 के बीच में है 0 वाली लाइन तो मुख्य scale का part हुआ 1.2 समझ में आया ना मुख्य scale का part 1.2 1.1, 1.2 और 1.3 लेकिन ये जो पहली 0 वाली लाइन है 1.2 और 3 के बीच में है तो मुख्य scale का part हुआ हमारा 1.2 अब Vernier पर भागों की संख्या हम देखें गे कि वह कौन सी line है जो बिल्कुल आमने सामने एक सीध में है तो 0 से शुरू करेंगे पन देखना 1, 2, 3 और ये 4 ये चोथी line बिल्कुल दोनों की आमने सामने है तो Vernier पर भागों की संख्या हो जाएगी 4 तो हमारा मुख्य स्केल का पार्ट हुआ 1.2 और वर्नियर पर भागों की संख्या हुई 4 तो वर्नियर का अलपत मांग हुआ मुख्य स्केल के एक भाग का मान बटे वर्नियर पर भागों की संख्या तो मुख्य स्केल के एक भाग कमान कितना था ? पाइंट बन और वर्नियर पर भागों की संख्या 10 तो मुख्य स्केल का हमारा जो वर्नियर है उसका अलपतमांग हुआ 0.01 cm अब देखें हम अपनी रिडिंग पर आते हैं तो हमारा वर्नियर का जो पाठ्यांग होगा वो होगा मुख्य स्केल का पाठ प्लस अलपतमांग गुणित वर्नियर पर खानों की संख्या मुख्य स्केल का पाठ कितना था हमारा ? 1.2 अलपतमांग कितना है ? 0.01 और वर्नियर पर भागों की संख्या कितनी है ? 4 तो यह हो गया 1.2 प्लस 0.04 इस 1.24 cm तो यह हमारा 1.2 हमारा मुख्य स्केल का पार्ट और चोथा खाना आपने सामने मिल रहा है तो इस 1.24 cm एक बार और देख लीजिए 1.24 cm वो यह देखिए मुख्य स्केल में 1.2 से आगे है तो मुख्य स्केल का पार्ट 1.2 और देखिए एक दो तीन और चार यह चोथा खाना आपने सामने मिल रहा है इस 1.24 cm थैंक्स